Hello दोस्तों, ये है all new 2022 Suzuki Access 125 BS6 का special edition disc brake pearl mirage white colour के साथ आप देख रहे हैं। access 125 सात वेरिएंट और 10 कलर ऑप्शन में आता है। access 125 के Spl Edition में आपको क्या क्या फीचर्स देखने को मिलते हैं, ऑन रोड कीमत कितनी है, जानते हैं इस वीडियो में। सबसे पहले फ्रंट लुक की बात की जाए तो इसका जो लुक है वो एकदम क्लासिक सा लगता है और इसके जो साइड व्यू मिरर हैं वो आपको क्रोम के ट्रीटमेंट के साथ मिल जाते हैं। हेडलाइट सेक्शन की बात करें तो यहाँ पर आपको क्रोम का ट्रीटमेंट मिल जाता है। स्प्लिट की यहाँ पर आपको एलईडी हेडलाइट मिल जाती है, नीचे आपको हाई बीम मिल जाती है जो कि नाइट के टाइम पर इसके लुक को काफ़ी इनहेंस करती है। एप्रेन के ऊपर आपको suzuki की ब्रांडिंग मिल जाती है, लोगो मिल जाता है और यहाँ पर आपको थोड़े से कट्स मिल जाते हैं, नंबर प्लेट के लिए ऑप्शन मिल जाता है। इसके जो टर्न इंडिकेटर हैं वो आपको इसमें हेलोजन के मिल जाते हैं। इंडिकेटर के नीचे की साइड में दो पायलट लैंप दिए गए हैं, वो भी हेलोजन में। इसका जो फ्रंट वाला मडगार्ड है वो आपको मेटल बॉडी के साथ मिलता है। इसमें आपको कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है। इसकी आगे और पीछे की दोनों ब्रेक एक साथ काम करती हैं। फ्रंट में आपको डिस्क मिलती है और 90 90 12 के ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं। 12 इंच के एलॉय व्हील मिल जाते हैं फ्रंट में और टेलीस्कोपिक फ्रंट में आपको सस्पेंशन मिल जाते हैं। अगर इसको साइड प्रोफाइल की तरफ से देखें तो इसकी जो डिजाइन है वो काफ़ी प्रीमियम मिलती है और लुक इसका काफ़ी क्लासिक मिल जाता है। ये इसके और कलर ऑप्शन है, यहाँ से आप देख सकते हैं। सात सौ तिहत्तर एम एम की इसमें सीट हाइट मिलती है। 104 केजी इस स्कूटर का टोटल कर्व वेट है। 160 एम एम इसमें ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है और लेग स्पेस एरिया काफ़ी अच्छा और काफ़ी स्पेसियस मिल जाता है, जिसमें आप एक पानी की बोतल भी रख सकते हैं जो बड़ी वाली आती है 20 लीटर की। नीचे जो है अच्छी खासी फिनिशिंग मिल जाती है, काफ़ी हैवी प्रीमियम क्वालिटी का यहाँ पर आपको मटेरियल मिल जाता है और यहाँ पर आपको ग्लव बॉक्स मिल जाता है और यहाँ पर आपको जो है एक यूएसबी का मोबाइल चार्जिंग के लिए पोर्ट मिल जाता है। आप अपने मोबाइल को चार्ज कर सकते हैं यहाँ से। और यहाँ पर आपको एक यहाँ पर एक की पॉइंट मिलता है, यहीं से आप इसको लॉक अनलॉक कर सकते हैं और इसके बूट स्पेस को भी ओपन कर सकते हैं। एनालॉग टाइप का स्पीडोमीटर मिलता है, ट्रिप मीटर इसमें आपको डिजिटल मिल जाता है। यहाँ पर आपको थोड़ी सी ब्लू कलर की लाइट मिल जाती है। यहाँ पर आपको headlight indication, warning indication, turn signal indication, दूसरी साइड में इंजन माल फंक्शन इंडिकेशन की लाइट और यहाँ पर ट्रिप मीटर दिया है जिसमें आप फ्यूल की रीडिंग देख सकते हैं, किलोमीटर की रीडिंग, डिजिटल क्लॉक मिल जाती है और बैटरी की वोल्टेज भी देख सकते हैं। एक्सीलेशन की बात करें तो 3.18 सेकंड में ये स्कूटर 40 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड को पकड़ लेता है। यहाँ पर आपको क्रोम फिनिशिंग के साथ, अ, साइड व्यू मिरर मिल जाते हैं, low beam, high beam switch, indicator और हॉर्न का स्विच मिल जाता है। इसके दूसरी साइड में इंजन किल के स्विच के साथ में आपको सेल्फ का स्विच मिलता है। सीट क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पर आपको थोड़ी सी डार्क मैरून कलर की सीट मिल जाती है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। इसकी जो कुशनिंग है और जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी और स्मूथ मिल जाती है। पिलियन के लिए यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाते हैं जो कि रबड़ की ग्रिपिंग से दिए गए हैं। S E P Suzuki eco performance का लोगो मिल जाता है, जैसा कि इसमें आपको suzuki की तरफ से एस ई पी टेक्नोलॉजी मिलती है।
access 125 का यहाँ पर आपको थ्री क्रोम के साथ लोगो मिलता है। इसके एग्जॉस्ट के ऊपर एक मेटल की लंबी सी क्रोम की प्लेट दी गई है, जो कि इसके लुक को काफ़ी इनहेंस भी करती है, काफ़ी प्रीमियम बनाती है। साइड बॉडी पैनल है, वो आपको इसके फाइबर बॉडी के साथ मिलते हैं। और पीछे की लुक की बात की जाए तो यहाँ पर सिल्वर फिनिशिंग के साथ एक ग्रेव हैंडल मिलता है। एक्सटर्नल पाँच लीटर की फ्यूल फिलिंग मिल जाती है और टेल लाइट के ऊपर आपको suzuki की ब्रांडिंग मिलती है, थोड़ी सी क्रोम की फिनिशिंग मिल जाती है। इसकी जो टेल लाइट है और जो इंडिकेटर है वो आपको इसमें हेलोजन के देखने को मिल जाते हैं। पीछे आपको एलईडी का कोई भी पार्ट्स देखने को नहीं मिलता है। दूसरी साइड में चलें तो यहाँ भी आपको access 125 का थ्री क्रोम के साथ लोगो मिलता है। बिलियन के लिए एडजस्टेबल फुटरेस्ट और यहाँ पर आपको साइड स्टैंड और मैन स्टैंड भी मिल जाते हैं। अब दोस्तों हम इसके बूट स्पेस को ओपन कर लेते हैं तो इसका जो सीट का अंडर स्टोरेज है वो यहाँ पर आपको काफ़ी डीपली और काफ़ी गहरा मिल जाता है, जिसमें आप बहुत सारा सामान भी कैरी कर सकते हैं। इसमें आपको एलईडी की बूट लाइट नहीं मिलती है। ये इसकी पीछे की सीट का हिस्सा है जो कुछ इस टाइप से नजर आता है। अब दोस्तों इसके बूट स्पेस को हम क्लोज कर देते हैं। चलते हैं इसके नीचे की साइड में तो इंजन के ऊपर आपको suzuki की बैजिंग मिल जाती है, किक स्टार्ट का लीवर दिया गया है। इसके रियर में नब्बे सौ दस का ट्यूबलेस टायर मिलता है। सीएट कंपनी का 10 इंच का एलॉय व्हील मिलता है। पीछे और आगे आपको 12 इंच का एलॉय व्हील मिल जाता है। 130 mm की ड्रम ब्रेक मिलती है, स्विंग आर्म टाइप के सस्पेंशन मिल जाते हैं। इंजन और पावर की बात करें तो 124 cc air cooled four stroke S O S C two valve B S six fuel injected engine मिलता है, जो देता है 8.7 पीएस की पावर 6750 आरपीएम पर और 10 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है 5500 आरपीएम पर। सीवीटी गियर बॉक्स मिलता है। तो अब बात करें इसके प्राइस की तो कंपनी माइलेज क्लेम करती है सिटी में इसका 52 kmpl का। अब बात करें इसके प्राइस की तो Suzuki Access 125 special edition के डिस्क ब्रेक वेरिएंट की एक्स शोरूम कीमत है अस्सी हज़ार दो सौ पैंतीस रुपये और इसकी ऑन रोड कीमत है पचानवे हज़ार सात सौ सत्तर रुपये। नीचे आप जितने भी वेरिएंट देख रहे हैं ये सारे Spl Edition है। अब बात करें access 125 के डिस्क ब्रेक ब्लूटूथ एडिशन की, जो कि ऊपर की साइड में खड़ा है और इसकी एक्स शोरूम कीमत है चौरासी हज़ार चौंतीस रुपये और इसकी ऑन रोड कीमत है एक लाख उनतीस रुपये। ये ऑन रोड कीमत की जानकारी मैंने आपको बताई है Brijwasi Suzuki 68 Maholi NH-2 Hiway Mathura showroom की। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आप मथुरा या आसपास से हैं तो नीचे दिए हुए नंबर पर कॉल करके और भी ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर करें और चैनल dev mtr को सब्सक्राइब करें। अपनी सिटी की ऑन रोड कीमत जानने के लिए अपनी सिटी का नाम कमेंट बॉक्स में शेयर कर देना। मैं आपको आपकी सिटी का access 125 का प्राइस रिप्लाई करके बता दूंगा। Thank you दोस्तों।